पौड़ी पुलिस का मानव तसकरी निरुधक दस्ता इंदिनों जिले की विवन शेत्रों में भिक्षा वर्ती के खलाप आम लोगों को जागरूप कर रहा है। अभियान कोर्दवार शिनगर और लक्षमन जूला शेत्र में चलाया जा रहा है। उर्दवार के विवन शेत्रों में पुलिस ने भिक्षा नहीं शिक्षा दो कारिकरम के तहट देवी मंदिर में नुकल नाटक कर लोगों को संदेश दिया। इस अवसर पर जन्पद पौडी की अपरपुली सदिक्षक जया बलोनी ने बताया कि इसका नाम ऑपरेशन मुक्ति अभियान है। उन्होंने कहा कि ऐसे बच्चों की पहचान कर अप्रेल माह से उन्हें स्कूलों में दाखिला दिलाया जाएगा। अब तक जिले भर में 55 बच्चों की पहचान की जा चुकी है। वेरिफाई किये हैं तीनों टीम्स ने मिलकर और आज के लिए जागरुकता भियान भी चल रहा है। नुकरनाटक में भाग लेने वाली बालिका ने कहा कि उनका उदेश भिक्षा और शिक्षा को लेकर लोगों में जागरुकता पेदा करना है। बताना चाहती हूँ कि आज हमने यहाँ पर नुकरनाटक किया है। नुकरनाटक के जरिये हमने लोगों को जागरुक किया है कि सिख्षा हम सभी के लिए जरूरी है। वोई operation मुक्ति अभ्यान को लेकर इस्तानिया लोग मानते हैं कि इसे भिक्षाबृती परंकुष लगेगा सांथी बच्चों को शिक्षा भी मिल सकेगी। तो बच्चों की शिक्षा को लेकर और महिला सासकतिकरण को लेकर काफी यह लोग काम करते हैं। और लगता है कि ऐसे अकर सभी लोग इसमें जुलेंगे तो बदलाव आएगा क्योंकि किसी भी चीज को गलत हो या सही समाज को ले जाने में सभी की भागेदारी रहती है और मुझे लगता है कि हम जैसे आम जंता को भी आज मैंने इस लोगा नंबर भी लिया और मैंने का कि ह हमसे भी जो सायोग होगा बच्चों के लिए महिलाओं के लिए हम करेंगे है कि अ